Hello guys, welcome to my life is a hard working channels. Today I am present S.Y Education for mission channels. Guys, यदि आप मेरे चैनल पे नए विजिट कर रहे हैं तो आपको इस तरह के एमसीक्यू चाहिए ऐसे रिलेटेड पर्यावरण से और चाइल्ड डेवलपमेंट से, इंग्लिश से रिलेटेड, तो मैं वीडियो बनाती रहती हूँ। प्लीज़ आपको चाहिए तो कमेंट में आप अपनी टॉपिक लिख करके भेज सकते हैं, या मैं उससे रिलेटेड वीडियो बनाऊंगी, ज़रूर बनाऊंगी ऑफकोर्स। और बहुत ही मोस्ट मैं आज सम क्वेश्चन लेकर के प्रेजेंट हूँ चाइल्ड डेवलपमेंट के। चलिए देखते हैं, हमारा फर्स्ट क्वेश्चन बन रहा है कि क्षेत्र सिद्धांत किस विद्वान ने दिया है, तो कर्ट लेविन ने दिया है। नेक्स्ट है कर्ट लेविन कहाँ के वैज्ञानिक थे, तो जर्मनी के थे। नेक्स्ट है गेस्टाल्टवादी वाक्य है, तो गेस्टाल्टवादी वाक्य क्या है, तो जर्मनी के विद्वानों का समूह जिसमें, जिसे गेस्टाल्टवादी विद्वान के नाम से जाना जाता है। जैसे यहाँ पे कोहलर, को, कोफा, वर्ड्रीमर और शामिल है। नेक्स्ट है कर्ट लेविन किस संप्रदाय के समर्थक थे, तो ये संज्ञानवादी संप्रदाय के समर्थक थे। नेक्स्ट है क्षेत्र सिद्धांत को किस किस नाम से जाना जाता है। एज यहाँ पे आपको बहुत ही मोस्ट आपके सामने पॉइंट व्यू आ गई कि एक ही जो है सिद्धांत के थ्री नेम्स हैं, तो आप उसको देख लेंगे। संज्ञानात्मक क्षेत्र सिद्धांत, स्थान मनोविज्ञान सिद्धांत, बाल सिद्धांत मनोविज्ञान, सॉरी बाल दिशा मनोविज्ञान ईटीसी। नेक्स्ट है कर्ट लेविन के क्षेत्र सिद्धांत में जो है उनका क्या अर्थ है, तो जीवन के विभिन्न क्षेत्रों से है, जैसे कि शिक्षा का क्षेत्र, स्वास्थ्य का क्षेत्र। नेक्स्ट हमारा है कि अधिगम का जो है यहाँ पर अधिगम का श्रेणी क्रम सिद्धांत किसने दिया था, तो रॉबर्ट गेन ने दिया था श्रेणीबद्ध करके। नेक्स्ट है रॉबर्ट गेन किस संप्रदाय के समर्थक थे, तो यहाँ पे हो जाएगा संज्ञानवादी के थे। नेक्स्ट है हमारा रॉबर्ट गेन कहाँ के वैज्ञानिक थे, तो अमेरिका के वैज्ञानिक थे। नेक्स्ट है रॉबर्ट गेन ने बालकों के विकास को ध्यान में रखते हुए अधिगम की प्रक्रिया को कितने भागों में डिवाइड किया, तो इसने आठ भागों में अधिगम की प्रक्रिया को डिवाइड किया, जैसा कि यहाँ पर संकेत अधिगम, उद्दीपक अधिगम, अभिक्रिया, आर्यस अधिगम कहते हैं जिसे, और श्रृंखला अधिगम, शाब्दिक अधिगम, बहुविवेदन अधिगम और प्रत्यय अधिगम, सिद्धांत अधिगम, एट एंड लास्ट समस्या समाधान अधिगम। नेक्स्ट है रॉबर्ट गेन के अकॉर्डिंग अधिगम का सबसे निम्न स्तर कौन सा है? तो संकेत अधिगम। नेक्स्ट है हमारा रॉबर्ट गेन के श्रेणी क्रम सिद्धांत के अनुसार अधिगम का सबसे उच्चतम स्तर कौन सा है? तो इसमें समस्या समाधान अधिगम हो जाएगा। नेक्स्ट है रॉबर्ट गेन के अकॉर्डिंग बालक का लर्निंग कब पूरा हो जाता है? तो बारह वर्ष के उपरांत जब वह अपनी समस्याओं का समाधान करने लगता है तब। शिक्षा शास्त्री यहाँ पे अनुबंध का सिद्धांत किसने दिया? तो पावलोव ने कुत्ते पर दिया था। नेक्स्ट है यहाँ पे देखेंगे पावलोव किस संप्रदाय के संपर्क समर्थक थे? तो व्यवहारवादी थे। नेक्स्ट है डमरू पर जो है बंदर का नाचना किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत है। नेक्स्ट है खेत में बी बीजुका का खड़ा करना एक उसे सॉरी एवं उसे देखकर पक्षियों का भागना किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत पर करता है। बहुत ही ये ऐसे बहुत मोस्ट मोस्ट एक क्वेश्चन है आपके लिए। नेक्स्ट है सुल्तान नाम के चिंपैंजी पर किसने प्रयोग किया था? तो कोहलर ने किया। कोहलर किस संप्रदाय के समर्थक थे? तो संज्ञानवादी के थे। नेक्स्ट है चूहे पर अपना प्रयोग कौन से वैज्ञानिक ने किया था? तो स्किनर ने किया। स्किनर के संप्रदाय के समर्थक थे तो व्यवहारवादी के समर्थक थे। नेक्स्ट है नए संरचनात्मक कार्यों को सीखने पर कौन सा सिद्धांत बल देता है? तो अंतर्दृष्टि का सिद्धांत। अंतर्दृष्टि का सिद्धांत किस वैज्ञानिक ने दिया? तो कोहलर ने दिया। नेक्स्ट है मानसिक रूप से मंद बालकों को सीखने पर कौन सा सिद्धांत उपयोगी है? तो शिक्षा शास्त्रीय अनुबंध सिद्धांत। नेक्स्ट है संज्ञानात्मक सिद्धांत किसने दिया? तो ब्रूनर ने दिया संज्ञानात्मक सिद्धांत। तीन टाइप्स दिया था। नेक्स्ट है मानव विकास किन दोनों के योगदान का परिणाम है? तो ये हेरिडिटी एंड इन्वायरमेंटल का है। नेक्स्ट है प्राथमिक विद्यालयों के बालकों के लिए निम्न में से किसे बेहतर मानेंगे? स्वयं के द्वारा किया गया अनुभव। नेक्स्ट है किस प्रक्रिया में जो है व्यक्ति दूसरों के व्यवहार से सीखता है तो न कि प्रत्यक्ष अनुभव से को कहा जाता है सामाजिक अधिगम। नेक्स्ट है, कौन सा अधिगम सिद्धांत व्यक्ता करता है, कौन सा सिद्धांत व्यक्त करता है कि मानव मस्तिष्क एक बर्फ की बड़ी चट्टान के समान है तो अधिकांश छिपी रहता है तो उसे हम चेतन के तीन स्तर दिए। तो ये दिया था मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत सिगमंड फ्रायड ने दिया था, चेतन, अर्धचेतन और अचेतन। नेक्स्ट है इसमें अवधारणाओं का विकास मुख्य रूप से हिस्सा है तो बौद्धिक विकास का हिस्सा है। नेक्स्ट है हमारा व्यक्तिगत शिक्षार्थी एक दूसरे से भिन्न होते हैं, विकास की दर। एज गाइस यहाँ से हम जो है अपने इस पे ब्रेक लेना चाहती हूँ। मैं नेक्स्ट वीडियो में लेकर के प्रेजेंट होंगे अपने एमसीक्यू। और यदि यदि ये पॉइंट व्यू मोस्ट लगे आपको, अच्छी लगे तो आप लाइक करना न भूले जाते जाते।